हलो फ्रेंज, नमस्कार, वेलकम है मेरे यूटूब चैनल में दिल से स्वागत है आप लोग का, कहिए कैसे आप लोग, आसा करते हैं कि आप लोग ठीक ही होंगे और सभी को ठीक वीराना चाहिए, मैं भी ठीक ही हूँ, तो आज की ये वीडियो, यूटूब वीडियो के उप है, तो मैं क्या करूँ, तो ये जो कोशन उभर के आया सामने, ये छोटा नहीं बहुत बड़ा कोशन है, क्योंकि एड से बहुत बेनिफीट है, तो यूटूब के वीडियो के उपर एडवर्टाइजमेंट यानि की परचार का बहुत बड़ा भेल्यू है, ठीक है, जिनके चैनल के वीडियो पे एडवर्टाइजमेंट नहीं आ रहा है, तो वो क्या करेंगे, ताकि आपके वीडियो पे एडवर्टाइजमेंट आना सुरू हो जाए, तो जिनके यूटूब वीडियो के उपर अभी तक एडवर्टाइजमेंट नहीं आ रहा है, या तो आ और फिर बंद हो गया, तो आपके YouTube वीडियो के उपर advertisement कैसे आएगा, तो इस वीडियो में आप जान पाएगे, तो इसे जानने के लिए आपको इस वीडियो को शुरू से लेके last तक देखना पड़ेगा, बीना skip किये, तभी आपको अच्छी तरह समझ में आ पाएगा, तो मै आपके YouTube वीडियो पे एड्स क्यों नहीं आ रहा है, तो इसे जानने के लिए, इसे डिटेल में आप लोग को समझाने के लिए, मुझे चलना पड़ेगा मोबाइल आज कीनी पे, ओके फिर, आर्या के मोबाइल आज कीनी पे आप जानते हैं, कि आप अपने YouTube वीडियो के ऊपर एड्स कैसे लाप आएंगे, यदि आपके YouTube वीडियो के उपर एड्स आ रहा था और बंद हो गया, यह तो अभी तक आपके YouTube वीडियो के ऊपर एड्स आ ही नहीं रहा है, तो आप कैसे ल ads कब आएगा ठीक है लेकिन अभी सब कुछ समाप्त हो गया है अब क्या है YouTube किसी भी चैनल के किसी भी वीडियो पे ads डाल सकता है ठीक है तो अभी सभी के वीडियो पे ads आ सकते हैं अटाइजमेंट आ सकते हैं लेकिन क्या होता है किसी बजा डिसेबल हो जाता है अब जानते हैं कि आप अपने YouTube वीडियो के उपर ads कैसे लाप आएंगे तो इसके लिए आप यहाँ पर चलते हैं Chrome browser open करते हैं ठीक है Chrome browser open करते हैं जैसे कि मैं कर रहा हूँ यहाँ YouTube open कीजिए ठीक है जैसे मैं YouTube open कर रहा हूँ यहाँ पर एक चीज़ धान रखना है कि आप इसे desktop side on कर देना यहाँ पर देखिए right side top में three dots है इसके उपर के लिए किजिए then यहाँ पर देखिए desktop side है इसको select कर लिजिए तो एक यह है desktop side में open हो जाएगा जैसे कि आप laptop में या तो computer में open कर सकते हैं कि studio में open होगा यानि कि youtube creator studio open होगा यहाँ पर थोड़ा wait कर लिजिए processing हो रहा है तो इस परकार का interface आपके सामने आएगा यहाँ पर देखिए setting का icon है इसके उपर click किजिए then यहाँ पर देखिए setting के अंदर channel है ठीक है इसके उपर click किजिए तो इस पर करका interface आएगा यहाँ पर देखिए advance setting है इसके उपर click किजिए then इसको scroll करके उपर ले जाईए यहाँ पर देखिए advertisement है ठीक है यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है disable interest best ads तो यहाँ पर जो एक bracket है untick है ठीक है इसी तरह आपने check करना है untick रहना चलिए ठीक है यदि आपका tick लगा हुआ है तो इसको untick किजिएगा तो untick करने के बाद यहाँ पर देखिए नीचे जो save है यह highlight हो जाएगा then यहाँ से save कर देना है ठीक है then आप इससे बाहर निकल जाना है फिर आपके तरफ से clear हो जाएगा आप गलती से आप उसे disable कर देते हैं by mistake हो जाता है इस वज़ा से आपके वीडियो पे जो है ads हाना बंद हो जाता है तो इस तरह से आप ads को enable कर सकते हैं अपने वीडियो के उपर Hello friends तो ए वीडियो कैसा लगा आपको पक्का कोमेंट कीजिएगा और जैदी अच्छा लगा होगा तो like और share भी कर दीजिएगा और जो फर्स्ट बार जोईन की हैं मेरे YouTube चैनल प्लीज चैनल को subscribe कर लिजिएगा तो इस वीडियो में इतना ही था फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई टेक क्यार थैंक्यू जैएग